आज हम यह लोग रवाना हो रहे हैं और यह बात हम केना चाह रहे हैं कि इस तरह से सारे दिव्यांग जो मुख बदिर है वो सब लोग अपने घर पहुंचने के इस तरह से इंदौर पुलिस को बिच्छे दन्यवाद हम देना चाह रहे हैं और यह बात फिर भी कहना चाह रहे हैं कि सबसे बड़ी बात यह लॉक्टाउन और आ गया और हम लोग बड़े परिशान के आगे क्या होने वाला है और आज इंदौर पुलिस ज्याने जी सभी कोसुमन जी को किसे बेचे को मेरा की नाम आशी ज्वास है और यह पहले बहुत पर जब कोरोना वायरस काटेक हुआ और लॉक्टाउन बढ़ गया और लॉक्टाउन बढ़ता चला गया तो हमको लगा कि हम क्या करें अक जाने जी जाने जी पहुंचा देना एक प्रावलों को सॉलेशन नी था घर जाकर यूरी उनाइट होकर अपनी परिवार के से तिराना ज्यादा खुशी का पले जाने इंदी जी कही रातों में तक सोए नहीं पूरी रात रात भर उन्होंने लोगों के detox निकालेक हैं मैंने उनके साथ लगी रही आज आजकी बार मैं बता रही हूं कल रात उकूर रात सोय नहीं है क्योंकि कल भीहर की टीम रवाना हुई है और उनके सब में कोई भी बोलने वाला नहीं था तो रात भर कहीं चेकपोस्ट पर कोई पूलिस वाले उनसे ही था उने पर बाताना है ने लगातार वोगते बोगा थे जगे हुए है और बेवी उनके साथ जगे हुए है और अभी आज जब दूसरी टीम रहा हो रही तो हमको तो अपनी तकान ही खताम से लग रही है इस खुशी में कि ये बच्चे अपने घर जा रहे हैं और लॉक्डाउन का सबसे खास बात है कि बच्चे घर पहुंचे अपन कि अपने अपने परिवारों के साथ बच्चे जुढ जाएं और शांती से वाह रहे हैं और सुमन तुभी यह करता विश्य धुनिवाद वह लगाता है हुमारे को इसकी बच्चे पहुंचा है और आप सभी का बहुतों धनिवाद जो लाइव विजियो को शेट करते हैं औ है बहुतों